क्या आप भी सोच रहे हैं Prestige का induction cooktop खरीदने के बारे में? मतलब बिजली से चलने वाली या फिर बिजली से खाना पकाने वाली इस तरह का प्रेस्टीज इंडक्शन चूल्हा को खरीदने के बारे में ये सोच करके कि ये आपका पैसा बचाएगा, तो सबसे पहले आप रुक जाइए, क्योंकि ये आपका पैसा नहीं बचाएगा, उल्टा आपका नुकसान कर देगा और आप टेंशन में आ जाएंगे और आपका घाटा हो जाएगा। आखिर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, तो Video को लास्ट तक जरूर देखिए, आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगा। और जिस तरीके से मैंने पोस्टर में लिख रखा है कि ये गरीबों के लिए नहीं है, ये सिर्फ अमीरों के लिए है, आखिर ऐसा मैंने क्यों लिखा वो भी आपको बताने वाला हूं। तो Video को शुरू करते हैं और आप लोग को बताते हैं। जैसे कि हम ज्यादातर चीज देखो देखा यूज करते हैं, मतलब किसी के यहाँ देखा कि वो वो वाला सामान यूज कर रहा है तो हम भी सोचते हैं हम भी अपने घर के लिए खरीद के लेके आए, और ऐसा ही कुछ इस तरह का सामान के साथ होता है। मतलब आप किसी पड़ोसी के यहाँ या फिर किसी रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं और आपको ज्यादा जानकारी नहीं होती है इस सामान के बारे में, और आप वहां देखते हैं कि वो लोग कुछ इस तरह का चूल्हा का यूज कर रहे हैं खाना पकाने के लिए, और आप वहां देख लेते हैं और उनसे ज्यादा जानकारी भी नहीं लेते हैं और ज्यादा पूछते भी नहीं है। आपको लगता होगा यार ऐसा ही तो चूल्हा होता है, तो आप क्या करते हैं, किसी दुकान में जाते हैं और वहां से वो सामान उठा के लेके आ जाते हैं। दुकानदार से भी ज्यादा नहीं पूछते हैं, दुकानदार को भी लगता है कि शायद आपको पहले से पता होगा इस चीज के बारे में, या फिर आप ऑनलाइन से मंगा लेते हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजोन या फिर मीशो से मंगा लेते हैं। मंगाने के बाद तब आपको इसकी असली सच्चाई का पता चलता है और वहां पे आप फंस जाते हैं और आप पछताते हैं। आखिर क्यों पछताते हैं तो बताते हैं। मतलब जैसे कि इस सामान का नाम क्या है, प्रेस्टीज, मतलब ये प्रेस्टीज कंपनी का है और इसका पूरा नाम है प्रेस्टीज इंडक्शन कुकटॉप। इसके नाम में ही इंडक्शन है, मतलब इसमें आपका सारा बर्तन सपोर्ट नहीं खाएगा। मतलब जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारे किचन रूम में, मतलब हमारे घर में हर तरह का बर्तन होता है। ज्यादातर एल्यूमिनियम मतलब अल्मनिया का बर्तन होता है या फिर लोहा का बर्तन होता है, जैसे तवा रोटी बनाते हैं, वो सब बर्तन इसमें सपोर्ट नहीं खाएगा। इसमें सिर्फ स्टेनलेस स्टील मतलब स्टील के बर्तन या फिर इंडक्शन बेस बर्तन ही सपोर्ट खाता है। जिस बर्तन के नीचे स्टील का प्लेट लगा होगा वही बर्तन इसमें सपोर्ट खाएगा। इसलिए इस सामान को खरीदने से पहले हजार बार सोचिए। तो ये अमीरों के लिए इसलिए है क्योंकि अगर आप गरीब हैं, मतलब कम पैसे हैं, आपके पास ज्यादा पैसे नहीं है, आपका बजट नहीं है और आप पैसे बचाना चाहते हैं, तो इसको अगर खरीद के लेके आ जाते हैं तो वहां पे आपका नुकसान हो जाएगा, क्योंकि इस सामान को यूज करने के लिए आपको और भी बर्तन खरीदने पड़ेंगे। इसके हिसाब से लोगों के मन में एक सवाल चल रहा होगा कि बाकी लोग कैसे यूज करते हैं बाकी सब बर्तन, जैसे आपका डेग होता है या फिर एल्यूमिनियम मतलब अल्मनिया का बर्तन होता है या फिर तवा कैसे यूज करते हैं, तो वो वाला जो प्रोडक्ट होता है वो इंडक्शन वाला नहीं होता, वो इंफ्रारेड होता है। और उसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मैं आपके लिए अलग से एक Video बना दूंगा, आप कमेंट में बताना। इसको जब भी खरीदें प्रेस्टीज का induction cooktop तो सोच समझ के ही खरीदें, क्योंकि इसमें बहुत सारा नुकसान है और आपका पैसे भी ज्यादा लगेगा। तो I hope कि आपको हर एक चीज समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं कोई न्यू अपडेट में, तब तक के लिए बाय बाय।